नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक और Portfolio को रिव्यू करने वाले। तो चलिए देख लेते कि इन्होंने क्या बताया। सबसे पहले बताया that my name is question mark, तो मैं सबका नाम हाइड कर देता हूँ सबके प्राइवेसी को मेंटेन करने के लिए। I am investing from last 1 year and one of your subscriber, thank you. तो इन्होंने बताया that I am sending two portfolios. First one is consistent compounder where I expect 20% CAGR and I will add more, sorry यहाँ पे थोड़ा ढक गया है, I will using I will more using buy on dip strategy till 15 lakh but not add more companies. तो और कंपनी ऐड नहीं करना चाहते हैं, 15 लाख तक का इन्वेस्टमेंट फर्स्ट Portfolio में जो इनका मेन Portfolio वहाँ पे करेंगे। Another one is small cap risky portfolio where I'm not expecting the consistent return and I want, uh, either tufani returns or 50% loss, doesn't matter. I will add more companies in second portfolio if get the good company in small cap but with small amount. तो बेसिकली एक इनका रिस्की Portfolio एंड दूसरा इनका कंसिस्टेंट Portfolio है। तो रिस्क को यहाँ पे इन्होंने बहुत अच्छी तरीके से मैनेज करके रखा है। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसा Portfolio है एंड कैसे Portfolio को और बेटर बनाया जा सकता है। सो, पहले Portfolio के ऊपर आ चुके एंड टोटल इन्वेस्टमेंट इन्होंने किया 5,95,000 का एंड इनको यहाँ पर हो रहा है 54,000 का प्रॉफिट, यानी कि 9% का प्रॉफिट। करंटली Portfolio का साइज 6.5 लाख का अप्रॉक्स बन चुका है। पहला जो कंपनी है इधर पे, एक्चुअली कंपनी नहीं ईटीएफ है, निप्पॉन इंडिया का ईटीएफ है एंड ऑब्वियसली ईटीएफ में रिस्क काफ़ी कम होता है, तो आप सिंपली आप होल्ड एंड कंटिन्यू यहाँ पर कर सकते हो। नेक्स्ट जो कंपनी इनके पास है ये है बजाज फाइनेंस। बजाज फाइनेंस में कितना इन्वेस्टमेंट किया वो तो दिख नहीं रहा है, बट, uh, जो इन्वेस्टमेंट वैल्यू है वो दिख रहा है, 20% का प्रॉफिट इनको हो रहा है। तो बजाज फाइनेंस नो डाउट बहुत अच्छा है, स्ट्रॉन्ग है, कंसिस्टेंट कंपाउंडर है, टॉप क्लास मैनेजमेंट है, काफ़ी अच्छा ग्रोथ ला रहा है, बहुत कुछ अच्छा है कंपनी में। तो सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। अब कि एक कंपनी में सब कुछ अच्छा अच्छा ही हो, खराब चीज़ क्या है, क्योंकि जब हम कोई कंपनी में इन्वेस्टेड होते तो कंपनी के पॉजिटिव्स एंड कंपनी के नेगेटिव्स दोनों पता होना चाहिए। तो बजाज फाइनेंस में पॉजिटिव क्या है वो सारा कुछ तो हमने डिस्कस कर रखा है या पहले से ही पता है, राइट, डिस्कवर्ड स्टोरी है। तो नेगेटिव क्या है, सबसे पहला आ जाता है इसका वैल्यूएशन, जो कि आज कम नहीं है, जो कि आज रीजनेबल नहीं है, राइट। एंड सेकंड थ्रेट ये कंपनी या ये बिजनेस के लिए क्या बन सकता है आगे जाकर, दैट आरबीआई अगर आके बजाज फाइनेंस को बोले कि आप बहुत बड़ा एनबीएफसी कंपनी बन चुके हो, अभी अब इन हमको यहाँ पे आपको एनबीएफसी का टैग आप नहीं दे सकते, आपको बैंक बनना पड़ेगा, तो तब जाके बजाज फाइनेंस को प्रॉब्लम हो सकता है। अभी आप कहेंगे बैंक बनेगा तो अच्छा होगा, प्रॉब्लम कहाँ पड़े। अभी क्या ना कि एनबीएफसी कंपनीज को एक फ़ायदा मिलता है, बैंक्स को कुछ पैसा आरबीआई के पास रखना पड़ता है, मेंटेन करके रखना पड़ता है, जिसको हम एसएलआर कहते हैं, तो वो एनबीएफसी कंपनीज को नहीं करना पड़ता है, तो वो पैसा आगे वो लोन के रूप में दे सकते। पर जब आप बैंक बन जाएंगे तो थोड़ा पैसा आपका अटक जाता है आरबीआई के साथ, तो वो एक रिस्क फैक्टर है बजाज फाइनेंस के लिए, ठीक है।
Then as of now hold कर सकते हो क्योंकि कंपनी बहुत बढ़िया कर रहा है। मैं जस्ट आपको कंपनी के पॉजिटिव्स एंड नेगेटिव्स बताते चल रहा हूँ। नेक्स्ट है टाइटन कंपनी एंड इधर पे इनको प्रॉफिट हो रहा है उन्नीस बीस परसेंट का, बहुत ही अच्छा है, top class consistent compounder company. And actually में ये जो कंजप्शन सेक्टर में ज्वेलरी वाले कंपनी से बहुत अच्छा करा है, टाइटन का भी नंबर अच्छा आया। प्रॉफिट में थोड़ा यहाँ पे यहाँ पे आप कह सकते हो ग्रोथ रेवेन्यू जैसा नहीं आया, थोड़ा कम आया ग्रोथ दस परसेंट का, बट फिर भी टॉप क्लास कंपनी है and I think hold and continue कर सकते हो कंपनी को। Next company S R F and छः साढ़े छः परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, फोर्टी सिक्स थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट वैल्यू है, top class company S R F and I think कि आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। अभी थोड़ा हेडविंड है इंडस्ट्री में, डिमांड उतना नहीं है, बट जैसे डिमांड लौट कर आएगा कंपनी बढ़िया करेगा, क्योंकि कैपेक्स कंपनी ने बहुत बड़ा अनाउंस किया, चौदह पंद्रह हज़ार करोड़ का कैपेक्स कंपनी जो अगले चार साल के अंदर करने वाला है। Then Avenue Supermart one of the consistent compounder stock है एंड चार परसेंट का रिटर्न है। स्टॉक बहुत टाइम से चला नहीं है क्योंकि काफ़ी टाइम से मार्जिन में प्रेशर है, बट इधर भी ये भी समझने वाली बात है कि मार्जिन में प्रेशर है ऐसे करके काफ़ी हद तक एक लोअर बेस बन चुका है मार्जिन का, एंड इसके बाद मार्जिन थोड़ा इंप्रूव करेगा तो प्रॉफिट रेवेन्यू से ज़्यादा ग्रो करेगा। तो एवेन्यू सुपर मार्ट अच्छा कंपनी, कंसिस्टेंट कंपनी, इंडिया बहुत बड़ा मार्केट है इनके लिए, तो ग्रो कर सकता है। Then ICICI bank and forty four thousand का इन्वेस्टमेंट वैल्यू, ज़्यादा प्रॉफिट इस टाइम पे तो हो नहीं रहा है, बट कंपनी बहुत अच्छा कर रहा है। एज ए बैंक इसका आर ओ एक दो परसेंट के ऊपर जा चुका है, बहुत ही बढ़िया, आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। देन है फाइन ऑर्गेनिक, तो इधर पे तीन परसेंट का लॉस हो रहा है, फोर्टी फोर थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट वैल्यू है। तो देखिए फाइन ऑर्गेनिक में इधर पे इस टाइम पे थोड़ा प्रेशर रहेगा, तो पूरे केमिकल सेक्टर में प्रेशर है। दूसरा ये कंपनी का मार्जिन भी गिर रहा है एंड कंपनी का जो सेल्स है वो भी नीचे जा रहा है, तो थोड़ा जो प्रेशर है वो आगे थोड़ा और सस्टेन कर सकता है फाइन ऑर्गेनिक के केस में। एंड एक और चीज़ क्या है कि आप बजाज फाइनेंस हो या आईसीआईसीआई बैंक हो या टाइटन कंपनी हो, राइट, डीमार्ट हो, इन कंपनीज के आपको कॉन कॉल मिल जाएंगे, राइट। कॉन कॉल में क्या होता है कि मैनेजमेंट से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि करंट सिनेरियो बिजनेस का क्या है, आगे का प्लानिंग्स वगैरह क्या क्या है, बट फाइन ऑर्गेनिक का वो होता नहीं है, तो इस वजह से डिटेल्स थोड़ा लिमिटेड हो जाता है फाइन ऑर्गेनिक के केस में कि करेंटली बिजनेस में चल क्या रहा है, आगे क्या पॉसिबिलिटी, राइट। तो वो भी पता होना चाहिए ऐसे यहाँ पे कंपनीज के बारे में, जहाँ पे आपको नॉलेज कम है, जहाँ पे आपको पता कम है कंपनी के बारे में, तो वहाँ पे क्या कर सकते हैं, एलोकेशन थोड़ा कम दे सकते हैं। Then अपोलो हॉस्पिटल, यहाँ पे थर्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट है। अभी देखिए अपोलो हॉस्पिटल कंपनी अच्छा, टॉप क्लास सबसे बड़ा हॉस्पिटल कंपनी, बट ये हमारे फ्रेमवर्क के अंडर नहीं आता इस टाइम में, क्योंकि मुझे लगता है कि वैल्यूएशन थोड़ा एक्सपेंसिव है। हाँ, कंपनी ने लॉन्ग टर्म में मल्टी बैगर रिटर्न दिया है, बट वो लॉन्ग टर्म की बात है, अभी कितना रिटर्न देगा वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, अभी कितना ग्रोथ आ रहा है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अभी आपको लगे कि ग्रोथ ठीक है, मुझे तो अच्छा ही लग रहा है, तो आप यहाँ पे होल्ड कर सकते हो, बट मुझे 110 का पी थोड़ा ज़्यादा लगता है, राइट। तो मुझे यहाँ पे नारायणा हॉस्पिटल थोड़ा बेटर लगता है वैल्यूएशन वाइज, या रेनबो चिल्ड्रंस पे इंटरेस्टिंग स्पेस में काम करता है वो कंपनी को ट्रैक कर सकते हो, बट वो अगेन स्मॉल कैप कैटेगरी के अंदर आ जाता है, लार्ज कैप तो नहीं है।
उसके बाद है डिवीज लैब, 33,000 का इन्वेस्टमेंट वैल्यू, 3.8% प्रॉफिट के साथ। डिवीज अच्छा कंपनी है, कल हमने रिजल्ट के ऊपर डिस्कस भी किया था डिवीज का। तो डिवीज का एक लोअर बेस बन चुका है मार्जिन का भी, मार्जिन एक्सपांशन शायद हो सकता है जो कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव में हमको देखने को मिलेगा। Top class API company, hold and continue किया जा सकता है। उसके बाद टीसीएस नो डाउट बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंपनी है, बट एक चीज़ हमारे समझ में आना चाहिए दैट टीसीएस आज बहुत बड़ा कंपनी, ह्यूज मार्केट कैप वाला कंपनी है। 20% का आप कंसिस्टेंट रिटर्न एक्सपेक्ट कर रहे हो, जो कि मुझे लगता है कि हाँ एक साल में मिल सकता है, बट अगर आप 5 साल का या 10 साल का व्यू लेकर चल रहे हो तो वो थोड़ा मुश्किल हो सकता है। ओके, कोई गारंटी देके आपको बता नहीं सकता एंड कोई आपको बताएगा भी नहीं टीसीएस के बारे में ये सारा कुछ, टीसीएस हो या इन्फोसिस हो। आज इनका बेस साइज बहुत बड़ा बन चुका है। आप सिंपली आज का छोड़िए, 5 साल पहले जो बेस साइज था रेवेन्यू का या प्रॉफिट का साइज था, उसके ऊपर देखिए कि कितना सी ए जी आर इसने बना करके दिया। यहाँ पे हम स्टॉक की बात नहीं करें, हम कंपनी के बिजनेस की बात करें कि कितना प्रॉफिट ग्रोथ आया, कितना रेवेन्यू ग्रोथ आया अगले लास्ट 5 साल में, तो वो आप जाकर देखिए तो वहाँ से आपको एक वाइड आइडिया मिलेगा क्या 20% का सी ए जी आर ये बना करके दे सकता है। क्योंकि ओवर एक्सपेक्टेशन रख के तो कोई फ़ायदा नहीं है, तो, तो हम यहाँ पे 50% का भी सोच सकते हैं। थोड़ा रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखना चाहिए। जैसे अगर टीसीएस के बारे में ही मैं आपको बताऊँ तो इसका लास्ट 5 साल का प्रॉफिट ग्रोथ का जो कंपाउंडेड प्रॉफिट ग्रोथ है एवरेज वो है 10%, 3 साल का जो है वो है 9%, सिंगल डिजिट ग्रोथ आ रहा है प्रॉफिट में 5 साल में। एंड 5 साल पहले तो बेस साइज और भी छोटा था, आज और भी बड़ा बन चुका है। तो ऐसे आपको सोचना चाहिए। हम यहाँ पे अगेंस्ट नहीं है टीसीएस के, बट क्या कर सकता है, कितना रिटर्न दे सकता है, वो एक रियल पिक्चर मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। Then next company Vivel, no doubt बहुत अच्छा है, कंसिस्टेंट कंपनी। ऐसे टाइप के कंपनी में थोड़ा एलोकेशन चाहो तो आप इंक्रीज कर सकते हो। मैं होता तो इधर पे थोड़ा एलोकेशन इंक्रीज करने की कोशिश करता, जो कंसिस्टेंट ग्रोथ दिखा रहा है, अच्छा हेल्दी डबल डिजिट ग्रोथ दिखा रहा है। तो ये देन पी आई इंडस्ट्रीज पच्चीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट, ये भी टॉप क्लास केमिकल कंपनी है, बहुत अच्छा कंपनी है, आई थिंक आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। देन के पी आई टी इक्कीस हज़ार का इन्वेस्टमेंट है, सोलह परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है। के पी आई टी अच्छा कंपनी, इसको भी आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो, अच्छा नंबर पोस्ट करें। Then Infosys अगेन टीसीएस वाला पॉइंट इधर पे कॉपी पेस्ट कर लीजिए, वही पॉइंट, कंपनी बहुत अच्छा है, बेस बहुत बड़ा बन चुका है। देन है दीपक नाइट्राइट एंड इधर पे 9% का इनको प्रॉफिट हो रहा है। देखिए दीपक नाइट्राइट को हम कंसिस्टेंट कंपाउंडर के अंडर तो नहीं ला सकते क्योंकि ये कॉमोडिटी केमिकल के अंदर है एंड कॉमोडिटी में क्या होता है कि मार्जिन आपका फ्लक्चुएट करता रहता है तो स्टॉक का प्राइस भी फ्लक्चुएट करता रहता है। तो दीपक नाइट्राइट यहाँ पे अपने जिस लेवल पे खरीदा 1950, तो अच्छे लेवल पे खरीदा, तो आई थिंक आप होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। ओके, एंड अच्छा मैनेजमेंट है, 4-5 साल में अच्छा कैपेक्स भी होने वाला है। Then F L fourteen percent का प्रॉफिट एलोकेशन कंट्रोल में, तो ठीक ठाक ग्रोथ कंपनी दिखा रहा है, होल्ड एंड कंटिन्यू किया जा सकता है। बट एज ऑफ नाउ मैं बहुत ज़्यादा एलोकेशन नहीं दूंगा क्योंकि ग्रोथ बहुत एग्रेसिव नहीं है। देन है I R C T C eleven percent profit, बारह हज़ार का इन्वेस्टमेंट, अच्छा कंपनी, रेलवे में कैपेक्स भी हो रहा है, तो होल्ड एंड कंटिन्यू किया जा सकता है। उसके बाद ये है इनका सेकेंड Portfolio, जहाँ पर इन्वेस्टमेंट इनका है एक लाख सत्रह हज़ार का एंड अभी प्रॉफिट हो रहा है इनको नौ हज़ार का एंड एक लाख छब्बीस हज़ार का Portfolio का साइज बन चुका है।
पहला स्टॉक सो, इधर पे पहला company ward wizard mobility and ये कंपनी जो है ईवी के अंदर काम करता है। तो अभी क्या है ना कि कंपनी का करेंटली ग्रोथ बहुत ज़्यादा एग्रेसिव नहीं आ रहा है। एक टाइम में ईवी वाला थीम बहुत चला था बट एक्चुअल में वो इनके नंबर्स में इस टाइम पे दिखाई नहीं पड़ रहा है। तो वो आपको फोकस ज़रूर करना चाहिए कि क्या नंबर्स आता है, कितना ऑर्डर कंपनी को मिला है एंड डेढ़ सौ का पी है जो कि कम नहीं है, तो वो थोड़ा आइडिया आपके पास होना चाहिए। देन सेक्सॉफ्ट एंड सेक्सॉफ्ट एक्चुअल में इस टाइम में बहुत अच्छा कर रहा है, बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा है एंड टेलविन चल रहा है। तो जब तक टेलविन चले, जब तक अच्छा रिटर्न रहे तो तब तक आप होल्ड कर सकते हो। देन ये क्लीन साइंस कंपनी अच्छा है बट टाइम खराब चला है, वैल्यूएशन भी ज़्यादा है, इंडस्ट्री में हेडविंड है, तो ये दो चीज़ जो ख़राब हो रहा है इससे रिटर्न नहीं बन पा रहा है एंड uh, शायद नियर टर्म बहुत ज़्यादा रिटर्न ना भी बन पाए। रिटर्न कब बनेगा? जब आपने एक अच्छा कंपनी को अच्छे वैल्यूएशन पे तो किया, साथ ही साथ इंडस्ट्री में टेलविंड चल रहा है, राइट, ग्रोथ अच्छा आ रहा है बिजनेस में, बट क्लीन साइंस में ना तो इंडस्ट्री में टेलविंड है ना तो बिजनेस सिस्टम में उतना ज़्यादा ग्रो कर रहा है। तो ये दो प्रॉब्लम के चलते रिटर्न नहीं बन रहा है एंड शायद आगे थोड़ा और कंसोलिडेट कर सकता है। देन सिरमा, तो सिरमा ने इस बार क्या किया, कंपनी ने अपने रेवेन्यू में तो अच्छा ग्रोथ दिखाया 52% का, बट प्रॉफिट ग्रो नहीं हुआ, प्रॉफिट साढ़े तीन परसेंट ग्रो हुआ, क्यों? मार्जिन गिर गया। तो ऐसे टाइप के कंपनी में यही एक नेगेटिव पॉइंट होता है कि मार्जिन जो है वो यहाँ पे प्रोटेक्टेड नहीं है, मार्जिन थोड़ा गिर सकता है कभी भी यहाँ पे कॉन्टैक्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से, बट ग्रोथ काफ़ी अच्छा आ रहा है पूरे सेक्टर में, इंडस्ट्री में टेलविंड चल रहा है, तो एलोकेशन भी आपका कंट्रोल में ही है, तो होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। देन बालाजी अमाइन एंड ये जो जितने भी कंपनीज है, क्योंकि इधर पे सारे कंपनी में एलोकेशन बहुत डाइवर्सिफाइड एंड कंट्रोल में है, तो सारी कंपनी से लर्निंग आप ज़रूर लीजिएगा कि आज कौन सी कंपनी मेरे पास है, कौन से वैल्यूएशन के ऊपर है, इंडस्ट्री में क्या चल रहा है, कंपनी कैसा नंबर रिपोर्ट कर रहा है एंड आज से एक साल बाद क्या होता है इस कंपनी में। तो ये लर्निंग आप ले लेंगे ना, बहुत सारे इन्वेस्टर के आगे आप निकल जाएंगे, कोई बुक में ये सारा कुछ आपको नहीं मिलेगा जब आप खुद एक्सपीरियंस करेंगे। देन बालाजी अमाइन, बालाजी अमाइन का नेक्स्ट क्वार्टर का नंबर खराब आने का पॉसिबिलिटी है, मार्जिन गिरेगा, बट यहाँ पे देखते हैं कि कब तक बालाजी स्पेशलिटी का आईपीओ आता है, क्योंकि बताया तो जाता है कि इस बालाजी स्पेशलिटी का आईपीओ आएगा तो इस कंपनी को फ़ायदा होगा। देन ये हरिओम पाइप, ये कंपनी बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत अच्छा कर रहा है, हमने रिसेंटली फॉल में कवर भी किया था एंड वहाँ से थोड़ा ऊपर भी आ चुका है स्टॉक। तो इंटरेस्टिंग कंपनी, अच्छा ग्रोथ एक्सपेक्टेड है, देखते हैं कैसा नंबर पोस्ट करता है सितंबर में। देन केपीआईटी ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया, के सॉल्व्स अच्छा कंपनी है, अच्छा नंबर पोस्ट करे, बट मार्जिन कब तक 40 के ऊपर सस्टेन करेगा वो एक क्वेश्चन मार्क है। छोटे कंपनी में ऐसे क्वेश्चन का आंसर नहीं मिलता है, तो वो एक यहाँ पे डिफॉल्ट चीज़ है जिस वजह से एक एलोकेशन कॉल आ जाता है कि बहुत ज़्यादा एलोकेशन हम नहीं देंगे ऐसे वाले कंपनी में जहाँ पे हमको ज़्यादा पता नहीं है कुछ। देन केम क्रक्स एंड इधर पे इंटरेस्टिंग कंपनी है, होल्ड एंड कंटिन्यू किया जा सकता है। देन कैंपस है, स्टॉक काफ़ी गिरा है अपने टॉप लेवल से, बट बहुत ज़्यादा ऑलरेडी गिरावट, जो मैक्सिमम वाला गिरावट है आई थिंक कि हो चुका है, जो प्राइस टू सेल्स एक टाइम में 25 टाइम्स पे था, आज 5 टाइम्स पे आ चुका है, तो वो आई थिंक काफ़ी गिर चुका है। देन लास्ट है रेनबो चिल्ड्रंस, अगेन एक अच्छा यहाँ पे हॉस्पिटल स्टॉक इंटरेस्टिंग है, आप ज़रूर इसको ट्रैक कर सकते हो। तो दोस्तों ये था इनका पूरा Portfolio एंड आपको ये Portfolio कैसा लगा आप इनको नीचे कमेंट करके बता सकते हो। मुझे कैसा लगा, सबसे पहले तो कंसिस्टेंट कंपाउंडर्स का जो Portfolio उन्होंने क्रिएट किया, सारे अच्छे कंसिस्टेंट वाले ही कंपनी है एंड uh, आपके पास आईसीआईसीआई बैंक है, बहुत ही अच्छी यहाँ पे डाइवर्सिफाइड आपने बनाए हैं, बजाज फाइनेंस, फाइनेंस के सेक्टर से, केमिकल के सेक्टर से, वीबीएल बेवरेज सेक्टर से, तो बहुत सारे इंटरेस्टिंग कंपनीज है।
एंड आई थिंक कि आप सिंपली होल्ड एंड कंटिन्यू कर सकते हो। बाकी जो यहाँ पे स्मॉल कैप Portfolio, राइट, तो स्मॉल कैप Portfolio में क्या कर सकते हो आप कि आप एक फ्रेमवर्क को फॉलो करने की कोशिश करें। ऐसा नहीं कि यहाँ पे देखा अच्छा लगा या खरीद लिया, या किसी ने बताया तो खरीद लिया, किसी बड़े प्लेयर ने खरीदा तो मैंने खरीद लिया। आप क्या कर सकते हो कि इधर पे ना एक फ्रेमवर्क आप बना सकते हो, उसको फॉलो करने की कोशिश करें तो आपको भी पता चलेगा कि उस फ्रेमवर्क का स्ट्रेंथ क्या है। एंड uh, अगर बहुत सारे यहाँ पे सक्सेसफुल इन्वेस्टमेंट बाहर से निकल कर आते हैं तो सिंपली उसी फ्रेमवर्क को आगे फ्यूचर में आप कॉपी कर सकते हो एंड उसी के थ्रू आप बड़ा रिटर्न भी जनरेट कर सकते हो। तो हमने कुछ कंपनीज़ को डिस्कस किया है main channel guide to investing channel पे, तो वीडियोस आपको library channel simple investing channel के ऊपर भी मिल जाएगा। हमने शंकरा बिल्डिंग के ऊपर डिस्कस किया कि कैसे फोर इंजन काम कर सकता है, हमने गुड लक इंडिया के ऊपर डिस्कस किया कि कैसे यहाँ पे चार इंजन काम कर सकता है। तो ऐसे वाले इंटरेस्टिंग वाले कंपनी को आप पढ़िए। हरिओम पाइप है, उसके साथ विनस पाइप के ऊपर हमने डिस्कस किया जहाँ पे काफ़ी एग्रेसिव ग्रोथ एक्सपेक्टेड है, तो विनस पाइप जैसे कंपनी को आप पढ़ सकते हो, राइट, बहुत इंटरेस्टिंग। हमने न्यूवामा के ऊपर वीडियो पोस्ट किया था, या रेड टेप जो कि स्मॉल कैप कंपनी उसके ऊपर वीडियो पोस्ट किया था, तो वो भी इंटरेस्टिंग कंपनीज है, उनको भी आप पढ़ सकते हो, राइट। तो एक फ्रेमवर्क बनाइए, फ्रेमवर्क में आप पहले तो एक यहाँ पे कंपनी का जो बिजनेस है वो लीजिए, अच्छा बिजनेस अच्छे सेक्टर में काम कर रहा है, सेक्टर में टेलविंड चल रहा है, कंपनी का रिजल्ट अच्छा आ रहा है एंड वैल्यूएशन रीजनेबल है। ये सिंपल सिंपल कुछ फ्रेमवर्क फॉलो करके आप स्टॉक्स को ऐड करें तो रिटर्न ऑटोमेटिकली यहाँ पे बदल जाएगा। तो ये था यहाँ पे दोस्तों आज का Portfolio एंड मेरा रिव्यू। एंड बाकी इस वीडियो में हम डिस्कस नहीं कर रहे कि आगे जाके कितना वेल्थ ये बना सकते, तो वो आप खुद कैलकुलेट कर सकते हो। गूगल कैलकुलेट, गूगल में जाके कोई भी लमसम कैलकुलेटर आप ओपन कर लेना, वहाँ पे आप खुद भी कर सकते हो अपने हिसाब से एवरेज रिटर्न डालकर। तो इस वीडियो को यहीं पे एंड करेंगे। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कर देना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। नीचे Upstox का लिंक आपको मिल जाएगा, चाहो तो उसके थ्रू आप अपना अकाउंट ओपन कर सकते हो एंड हमारा प्राइवेट लर्निंग ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो फॉर लाइफ टाइम, जहाँ पे आपको कोई कॉल और टिप नहीं मिलेगा। मेरे जो खुद के ट्रेड्स होंगे शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म, तो वो मैं आपके साथ शेयर करता जाऊँगा फॉर लाइफ टाइम। प्लस आपको डेली बेसिस पे बहुत सारे लर्निंग कंटेंट मिलेंगे जिसके थ्रू हर दिन आप एक बेटर इन्वेस्टर बनते चलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.